हेलो, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से एनएस चैनल में। फ्रेंड्स, अभी बहुत सारी मटर आ गई हैं, सीज़न आ गया है मटर का और ठंडी भी आ गई है, तो हम आज मटर का ही ऐसा एक नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने मटर को छील कर यानी मटर के दाने मैंने तीन कटोरी लिए हुए हैं और इनको धो करके रख लिया है। अभी हम क्या करेंगे, एक कटोरी लेंगे चावल और चावल को हम आप नाप करके ही लीजिए एक कटोरी और उसको डाल देंगे एक बाउल में। आप चावल कोई सा भी ले सकते हैं। और अभी क्या करेंगे, दो से तीन बार हम चावलों को अच्छे से धो लेंगे। इस तरह से आपको अच्छे से इस चावलों को धो लेना है और इसका पानी बाहर निकाल देना है। अभी लेंगे हम एक जार और उसमें डाल देंगे चावल। चावल आपको बिल्कुल भी भिगोने नहीं है, पहले दस मिनट पाँच मिनट पहले बिल्कुल नहीं है, तुरंत ही नाश्ता बन के रेडी हो जाएगा। अभी हम डाल देंगे जो हमने मटर लेके रखी हुई है ना, छील कर धोकर, वो डाल देंगे। अभी डालेंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा छिला हुआ और यहाँ पर ही हम डाल देंगे दो मिर्ची हरी तोड़ करके। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप इसको कम भी कर सकते हो और स्किप भी कर सकते हो। अभी डालेंगे आधा ग्लास हम पानी और मिक्सर जार के ढक्कन को लगाकर हम इसको बारीक पीस लेंगे, यानी पेस्ट जैसा बनाकर तैयार करेंगे। ये लीजिए पीसकर तैयार पेस्ट तैयार हो गया है। ये देखिए कंसिस्टेंसी आपकी ऐसी ही रहनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से ही आपको पीस लेना है। अभी हम क्या करेंगे, बाउल लेंगे बड़ा और उसमें सारा मटर का पेस्ट डाल देंगे। अभी डालेंगे हम एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें भाजी मसाला। ये बहुत ही टेस्टी होता है, अगर आपके पास नहीं है तो आप मैजिक मसाला भी डाल सकते हो। इसके बाद हमको कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार और डाल देंगे यहाँ पर ही आधी कटोरी दही। अब आप बोलेंगे दही तो हम पहले भी डाल सकते थे मिक्सर जार के साथ, हाँ डाल सकते थे, बट आप इस तरह से एक बार बना करके देखिए, इसका अलग ही टेस्ट भी आएगा और टेक्सचर भी आएगा। और अच्छे से हम इसको मस जो हमारा पेस्ट है अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हमें और कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो और भी सब्जियां इसमें डाल सकते हो। और 10 मिनट हम इसको, चावल है ना हमने कच्चे लिए, उसको थोड़ा फूलने के लिए 10 मिनट रेस्ट देंगे। एक कटोरी एक चम्मच मैंने तेल डालकर फ्राई पैन गर्म होने रख दिया है। अभी हम रख डालेंगे इसमें मीठा सोडा यानी बेकिंग पाउडर आधा चम्मच। आप यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हो और अच्छे से मिला लेंगे। जब भी आप ये नाश्ता बनाएं तभी आप इनो या सोडा डालकर तुरंत बना लें। पंद्रह मिनट के अंदर ये नाश्ते को बनाकर तैयार कर लें। अभी हम एक चम्मच और थोड़ा तेल डाल देंगे फ्राई पैन में और फ्राई पैन को गर्म होने तक रख देंगे। इसके बाद हमने जो बैटर बनाया है वो डाल देंगे। आप थोड़ा ज़्यादा डालिए, एक से दो चमचा हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा इस तरह से घुमा लेंगे चमचे को और गोल कर लेंगे। अभी क्या करेंगे, हम इसको थोड़ा सा सेट कर लेंगे स्पैचुला की सहायता से इस तरह से।
ये देखिए, अभी क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा और चमचे से घुमा देंगे। अब आप इसको छोटा या बड़ा कैसा भी बना सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा और तेल डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से और पाँच मिनट इसको ढक कर के रख देंगे। और बस इसको पलट लिया है मैंने एक बार। और आप कैसे देखिए इसको, जैसे आप नीचे से इस तरह से हिलाएँगे ना तो आपको पता पड़ जाएगा कि आपका नाश्ता जो आपने बनाया मटर का वो नीचे से सिक गया है। ये देखिए अच्छे से कुरकुरा होने तक आपको कम से कम तीन से चार मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको सेकना है। ये बहुत ही फ्लफी बनेगा। ये देखिए मैं आपको दबा करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है और कम तेल में बन करके ये नाश्ता तैयार हो जाता है। ये देखिए एकदम क्रिस्पी लग रहा है आपको, उतना ही ये सॉफ्ट भी है। मैं प्लेट में निकाल करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए तैयार हो गया हमारा नाश्ता और मैं इसको सर्व सर्व कर रही हूँ दही से। मैंने छाछ मसाला दही में डाला है और ग्रीन कलर की चटनी यानी हरे धनिया की चटनी से। ये देखिए हमारा नाश्ता कितना अच्छा लग रहा है। देखने में ही इतना अच्छा है तो खाने में तो और भी टेस्टी है। तो फिर फ्रेंड्स आप भी इस तरह से इस नाश्ते को बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मुझे ज़रूर शेयर करिए। और इस वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.